Hello everyone, welcome to ArriveOnlineclasses. This is Praveen here. हम लोग कर रहे हैं मास्टर सीरीज फॉर Psychology, जो कि आपकी टेट एग्जाम के लिए है। सभी तरह के टेट एग्जाम के लिए वैलिड है ये सीरीज। आज हम थ्योरी करने वाले हैं cognitive development की, जो कि Jean Piaget ने दी है। Jean Piaget की थ्योरी ऑफ cognitive development, इससे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलते हैं हर एक टेट में, चाहे वो किसी भी कैटेगरी का है, arts, JBT, medical, non medical, CTET, सभी में यहाँ से क्वेश्चन रहता है। बेसिक क्वेश्चंस भी रहते हैं और थोड़ा सा घुमा के पूछने वाले क्वेश्चंस भी यहाँ से आ ही जाते हैं, जो कि एक रिफ्लेक्टिव लेवल के क्वेश्चंस होते हैं। दूसरी चीज़ मैं आपको ये बता देती हूँ कि ये जो सीरीज़ हमारी अभी टेट के लिए चली हुई है, टेट की डेट चेंज हो चुकी है। आप डेट शीट मैंने डाली हुई है, प्रीवियस वीडियो आप देख सकते हैं, एक दो वीडियो पहले, उसमें अपने सब्जेक्ट की डेट आप देख लीजिए। जेबीटी की 10 तारीख को ही था, उसका 10 तारीख को ही है। बाकी टेट की डेट चेंज हो गई है, जैसे मेडिकल वालों का पहले 18 को था, अब वो 11 को है। तो अपनी डेट शीट आप ज़रूर देख लें, अभी अगर आपने नहीं देखी है, ये एचपी बोर्ड की ऑफिशियल साइट पे भी आपको मिल जाएगी। चलिए करते हैं हम थ्योरी को शुरू, और यहाँ पे मैं आपको एनसीईआरटी से भी करवाऊंगी और वैलिड चीज़ें रहेंगी। Jean Piaget जो थे उन्होंने स्ट्रेस किया था जो चिल्ड्रन है वो एक्टिवली कंस्ट्रक्ट करता है देयर अंडरस्टैंडिंग ऑफ वर्ल्ड, मतलब जो वो अंडरस्टैंड करेगा चीज़ों को अपने आसपास की, वो एक चिल्ड्रन की एक एबिलिटी है और वो एक्टिवली उसको कंस्ट्रक्ट करेगा। यानी कि जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है, अपने आसपास अपने वर्ल्ड की चीज़ों को वो अंडरस्टैंड करता हुआ चलता जाता है, कंस्ट्रक्ट करता हुआ चलता जाता है, मतलब अपनी एड ऑन करता जाता है, अपने, अ, कग्निशन में, संज्ञान में अपने वृद्धि करता हुआ चला जाता है। Information does not simply enter their mind from the environment. ऐसा नहीं है कि हाँ, कोई इन्फॉर्मेशन आई और घुस गई। बच्चा भी उसमें विलिंग होना चाहिए, इंटरेस्टेड होना चाहिए कि वो सीखना क्या चाहता है। मान लीजिए कोई एक बच्चा उसके साथ में, अ, दूसरे लोग खड़े हैं, वो बहुत एक इम्पॉर्टेंट, अ, बात कर रहे हैं, मान लीजिए, जो कि, अ, चाहे करंट अफेयर की है या कोई ऐसा मुद्दा है जो, अ, सोसाइटी के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर बच्चा उस चीज़ में इंटरेस्टेड नहीं है, वो नहीं सुनेगा उनकी बातें। तो ऐसा नहीं है कि सिंपली, अ, जो नॉलेज है वो आएगी और माइंड में एंटर हो जाएगी, बच्चा भी उसमें इंटरेस्टेड होना चाहिए। जैसे जैसे बच्चा आयु में बढ़ता है वैसे ही उसके संज्ञान में भी वृद्धि होती चली जाती है। यहाँ पे Jean Piaget ने तीन कंपोनेंट के बारे में बात की है स्टेजेस ऑफ अडेप्टेशन में, उन्होंने इनके बारे में दिया। देखो तीन कंपोनेंट उन्होंने दिए थे, जो कंपोनेंट हैं वो हैं स्कीमा, स्टेजेस ऑफ एडेप्टेशन और स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट। ये तीनों हम पढ़ेंगे। स्कीमा एक हम अलग से उसको समझेंगे कि वो होता क्या है, क्योंकि स्कीमा का कंसेप्ट भी देखने को मिलता है एग्जाम में हमें। और फिर उसके बाद स्टेजेस ऑफ एडेप्टेशन है, स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट तीसरा इनका जो कंपोनेंट है। तो यहाँ पे पहले समझते हैं हम stages of adaptation, assimilation, accommodation और इक्विलिब्रियम। तो इससे पहले स्कीमा शब्द यहाँ पे आता है। देखो स्कीमा क्या होता है? स्कीमा जीन पियाजे ये कहते हैं कि एक सिस्टमैटिक पैटर्न होता है किसी एक बच्चे का या किसी एक व्यक्ति का सोचने का, ठीक है। स्कीमा क्या है? जिस तरह से जो विचार है हमारे, विचार कैसे बनते हैं, जब हम कुछ सीखते हैं, हमारे माइंड में जो थॉट्स होते हैं उन्हीं को विचार कह सकते हैं हम, क्योंकि जैसे हमारे माइंड में जो चीज़ें होंगी वही विचार बन के उभरते हैं आके। तो वो विचार जो हैं वो पर्टिकुलर एक इंसान को किसी सिचुएशन को समझने में मदद करते हैं। जैसे जो प्रीवियस नॉलेज है, जो सीखा अभी तक, वो माइंड में फिट हो चुका है, मेमोरी में फीड है वो, उसी की हेल्प से हम समझ रहे हैं चीज़ों को आगे चल के। तो बेसिक नॉलेज आप कह सकते हैं कि बेसिक जो सोचने का हमारा तरीका है, जो बेसिक इन्फॉर्मेशन से आया है, वो स्कीमा है। और अगर स्टूडेंट स्कीमा जो है इसमें और इन्फॉर्मेशन, जैसे बच्चा बड़ा होता है तो नई आइडियाज़, नई इन्फॉर्मेशन माइंड में जाती जाती है, तो फिर उसके बाद आता है एसिमिलेशन, ये दूसरे नंबर पे आता है। इसके बाद और ज़्यादा नई इन्फॉर्मेशन आएगी, नए आइडियाज़ आएंगे, जो स्टेज है इक्विलिब्रियम की आ जाएगी, जिससे एक बैलेंस बना रहेगा ज़िंदगी में। उसके बाद <clears throat> अकोमोडेशन आता है। अगर इक्विलिब्रियम के बाद लास्ट स्टेज क्या आ जाती है यहाँ पे, अडेप्टेशन की, अकोमोडेशन। यानी कि अडेप्टेशन का मतलब होता है कि हम किस तरह से एनवायरनमेंट में अडेप्ट कर रहे हैं, हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन हमें हेल्प कर रही है एसिमिलेट करने में, और उसकी वजह से इक्विलिब्रियम बनता है और हम अकोमोडेट कर पाते हैं, वहाँ पे एकदम एडजस्ट कर पाते हैं उस सिचुएशन में। तो ये पैटर्न भी एक बार क्वेश्चन में पूछा हुआ था, इसके बाद ये, इसके बाद इक्विलिब्रियम और इसके बाद अकोमोडेशन आता है। सीरीज में आपने याद रखना है इसको, ठीक है। ये क्या है, एस ए ई ए, इस तरह से है ये, ठीक है। आपने इस तरह से याद रखना है इसको, क्योंकि कई बार हम पेपर में कंफ्यूज हो जाते हैं पेपर प्रेशर की वजह से। स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट की बात करते हैं। इन्होंने चार स्टेजेस दी, सभी को पता है। और एक बार क्वेश्चन इस तरह से भी आया हुआ था कि which is third या which is second stage, तो आपको ये सीक्वेंस में याद रखना है। पहली स्टेज सेंसरी मोटर स्टेज छोटे बच्चों के लिए होती है। दूसरी स्टेज है आपकी pre operational stage, third stage है कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज, और फोर्थ जो स्टेज है that is formal operation stage. Formal operational stage जो है सबसे एडवांस होती है, और इसी तरह से इस तरफ को ही कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती है, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ थॉट बढ़ता है, बच्चे की डेवलपमेंट इस तरफ को होती है, बच्चा इसी तरफ को नई नई चीज़ें सीखता है और बच्चे की आयु भी बढ़ती है, इसी तरफ को एज भी बढ़ेगी और जो cognitive development है वो भी होती चली जाएगी। वन बाय वन एक एक को देखेंगे और ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। वही चीज़ स्कीमा के बारे में लिखा हुआ है कि ऐसे सिस्टमेटिक पैटर्न है सोचने का, ठीक है, सोचे जाने वाले विचार जो किसी व्यक्ति को किसी पर्टिकुलर सिचुएशन को समझने में मदद करता है।
The idea that occur to the child during the process of solving a problem is known as schema. जो प्रीवियस उसके पास थोड़ी बहुत जो भी नॉलेज है, थॉट्स हैं, आइडियाज हैं, वही जो है स्कीमा इनको कहा गया है। फर्स्ट स्टेज के बारे में बात करते हैं, सेंसरी मोटर स्टेज है यहाँ पे। और कई बार ये आयु, ये जो एज है ये भी पूछ ली जाती है, एज ऑफ सेंसरी मोटर। तो यहाँ पे जो एज लिखी हुई है स्टूडेंट वैलिड है फ्रॉम एनसीईआरटी है, जीरो टू टू ईयर्स ही एनसीईआरटी में दिया हुआ है सेंसरी मोटर स्टेज का। इस स्टेज में बच्चा अपने सेंसेस से सीखता है, क्योंकि बाकी उसके थॉट्स, लॉजिकल थिंकिंग वगैरह कुछ नहीं लगाएगा, जीरो होगा। Sensory experience with physical actions वो करता है, ठीक है, उसके एक्शन फिजिकली होता है क्योंकि अच्छी तरह से बोल भी नहीं पाता है। लैक ऑब्जेक्ट परमानेंस, इसमें ऑब्जेक्ट परमानेंस नहीं होती है। चाइल्ड शो इमिटेशन, इसमें बच्चा इमिटेशन शो करता है। लेकिन ये जो ऑब्जेक्ट परमानेंस का कंसेप्ट है एनसीईआरटी में लिखा हुआ है ग्रेजुअली बाय एट मंथ, ये एट है, eight month of months of age of child start pursuing object partially covered, ठीक है। यानी कि इससे ये हमें पता चलता है कि जब आठ महीने के बाद बच्चा जो है थोड़ा-थोड़ा इस चीज़ को समझना शुरू कर देता है। क्लियरली जो है ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि एट मंथ वाला जो कंसेप्ट है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एनसीईआरटी का पोर्शन दिखा देती हूँ जीन पियाजे की थ्योरी में। ये वाला पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है। देखिए पियाजे ने कहा, according to पियाजे children at stage do not obtain their immediate sensory experience that is lack object permanence. तो बच्चा जो है जब सेंसरी एक्सपीरियंस लेता है सेंसरी मोटर स्टेज में, तो उसमें ऑब्जेक्ट परमानेंस नहीं होती है। ग्रेजुअली जो मैंने आपको एट मंथ वाला कंसेप्ट बताया, उसके बाद स्टार्ट हो जाता है ऑब्जेक्ट परमानेंस का एक जो कंसेप्ट है परस्यू करना, यानी उसके अंदर आना वो थोड़ा-थोड़ा शुरू हो जाता है। और दूसरी स्टेज जो आती है आपकी that is pre operational, उसमें पूरी तरह से एस्टेब्लिश हो चुका होता है। इसकी आपने ध्यान रखना है क्योंकि एनसीईआरटी से ही ये चीज़ें उठाई जाती है। पैराग्राफ आप देख सकते हैं और आप इसको स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले लीजिए। टेलीग्राम पे भी हम इसके नोट्स शेयर कर रहे हैं तो वहाँ पे भी आप विजिट कर सकते हैं। नेक्स्ट है प्री ऑपरेशनल स्टेज। बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, दो से सात वर्ष का होता है। इसमें सिंबॉलिक थॉट डेवलपमेंट होती है, यानी थोड़ा बहुत सिंबल्स को जानना शुरू करता है। ऑब्जेक्ट परमानेंस इसमें एस्टेब्लिश हो जाती है। ये प्री स्कूल, इसमें बच्चा स्कूल जाना क्योंकि शुरू करता है। इस स्टेज को टॉय एज भी माना जाता है। इस स्टेज में बच्चा खिलौनों से खेलना काफ़ी ज़्यादा पसंद करता है, ठीक है जी। इसमें बच्चा मतलब ईगोसेंट्रिक भी थोड़ा सा होता है। क्यों? क्योंकि छोटा बच्चा है, इसको दूसरों की भावनाओं से कोई लेना देना नहीं है। जैसे इसको भूख लगी है तो ये दूसरों से छीन के खाना खा सकता है, ठीक है। इसको अपने के अपने लिए कोई चीज़ चाहिए, इसको कलर करने के लिए कलर्स चाहिए, तो ये दूसरों से छीन लेगा उसको, उसको नहीं पड़ पड़ता कि दूसरे की चीज़ है उसकी नहीं है। इस तरह के विचार उसके माइंड में बिल्कुल भी नहीं आते हैं। नेक्स्ट स्टेज है कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज। सात से ग्यारह साल का बच्चा जो है इसे शो करता है।
इस स्टेज में बच्चा जो है कॉन्क्रीट कंसेप्ट को समझने लगता है। कॉन्क्रीट मतलब जो सामने दिख रहा है। क्लासिफिकेशन यानी कि ऑब्जेक्ट को क्लासिफाई करना जो है शुरू कर देता है। ऑब्जेक्ट को क्लासिफाई करना मतलब चीज़ों को समझना, ये चीज़ बॉक्स है, ये सर्कल है, इस तरह की चीज़ें वो समझना थोड़ा जो है इस स्टेज में शुरू कर देता है। और इस स्टेज में वो एबल होता है that able to perform the reversible mental operation can be representation of the object. अब इसमें क्या है, रिवर्सिबल मेंटल एबिलिटीज थोड़ी थोड़ी उसमें ग्रो होना शुरू हो जाती है। अब जैसे कि कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज है तो बच्चे को अगर कॉन्क्रीट चीज़ें सामने चीज़ें दिखाएंगे तो वो ज़्यादा उन पे गौर करेगा। और इसको मतलब माइंड में, जैसे कि दूसरा आपका आता है फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज में, जो आपकी जो कंक्रीट एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट हैं उनको थोड़ा वो नहीं समझ पाएगा। ये एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट को समझने के लिए उसको पहले दूसरी जो एडवांस चीज़ें हैं उनको समझना, लॉजिक, हाइपोथेसिस, एनालिसिस, इनको जब वो सीख जाएगा तो वो एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों को माइंड में अच्छे से लेके आ जाएगा। फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज सबसे लास्ट स्टेज है इसकी, 11 से 15 साल के बच्चे शो करते हैं। यहाँ पे मतलब सारे लॉजिक वगैरह, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग वगैरह लगाना शुरू कर देता है। ट्रांजिशनल पीरियड यानी बच्चे का जो लेट चाइल्डहुड के बाद ये उस एज में आती है, इसलिए इसको ट्रांजिशनल पीरियड भी कहा जाता है। हाइपोथेटिकल थिंकिंग बच्चा लगाता है, डिसीजन मेकिंग करेगा इसमें, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट है, एनसीईआरटी के जो पॉइंट्स हैं वो भी मैंने यहाँ पे ऐड करे हुए हैं, तो आपने इन पे सब पे फोकस करना है। एनसीईआरटी का पोर्शन स्टूडेंट यहाँ पे ये रहता है, आप देख सकते हैं। सेंसरी मोटर स्टेज है, वो जो एज यहाँ पे मैंने आपको बताई, यहाँ पे देखिए वही एज है और यही एज जो है वो आपको लिखनी है, वैलिड है, एनसीईआरटी से है। देखिए ये वही है कि अपना जो कोऑर्डिनेशन है वो सेंसरी एक्सपीरियंस से ही शो करता है। सेंसरी मोटर स्टेज में सिंबॉलिक थॉट्स डेवलपमेंट होती है, ऑब्जेक्ट परमानेंस जो है एस्टेब्लिश होती है प्री ऑपरेशनल स्टेज में। नेक्स्ट स्टेज है यहाँ पे कॉन्क्रीट, तो यहाँ पे देखो child can reason logically about concrete events, तो यहाँ पे लॉजिक तो लगाएगा लेकिन कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट्स को लेके अपने लॉजिक लगाएगा, ठीक है, और रिवर्सिबल मेंटल ऑपरेशंस जो है वो परफॉर्म करेगा, ठीक है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑब्जेक्ट के लिए। और फॉर्मल में आपको पता ही हाइपोथेटिकल थिंकिंग और लॉजिकल एब्स्ट्रैक्टली वो लगाएगा और डेवलपमेंट उसकी सबसे ज़्यादा इन सभी स्टेजेस में से फोर्थ वन में हो जाएगी, ठीक है। ये आपने याद रखना है। पियाजे ने थोड़ा सा एक चीज़ कही है कि प्राइवेट स्पीच का एक क्वेश्चन भी आता है। प्राइवेट स्पीच मतलब हम अपने अंदर कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं, ठीक है, चिंतन करते रहते हैं। तो जीन पियाजे ने प्राइवेट स्पीच को क्या कहा, ईगोसेंट्रिक कहा। ईगोसेंट्रिक कहा है किसने, जीन पियाजे ने। ये चीज आपको याद रखनी है। अब हम करते हैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस।
प्रीवियस ईयर क्वेश्चन फर्स्ट है आपका, जीन पियाजे ने जो इन्फेंसी स्टेज है उसको क्या कहा? इन्फेंसी स्टेज हम पढ़ते हैं डेवलपमेंट की स्टेजेस में, तो सबसे पहले आता है ये छोटा, बिल्कुल छोटा बच्चा, तो इसमें जो है सेंसरी मोटर स्टेज, पहली जो स्टेज थी इसकी सेंसरी मोटर स्टेज, वही इसने कंसीडर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉग्निटिव डेवलपमेंट मींस, सिंपल सा क्वेश्चन पूछा हुआ है कॉग्निटिव डेवलपमेंट। ऑप्शन है आपकी डेवलपमेंट ऑफ इंटेलिजेंस, दूसरी ऑप्शन है डेवलपमेंट ऑफ चाइल्ड, तीसरी है development of physical skills and fourth है डेवलपमेंट ऑफ इंडिविजुअल। तो यहाँ पे कॉग्निटिव डेवलपमेंट है तो इसमें हमारे संज्ञान में वृद्धि होगी, दिमाग बढ़ेगा, माइंड से रिलेटेड है, तो यहाँ पे development of intelligence correct answer दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पियाजे प्रोपाउंडेड, तो क्या प्रोपाउंड किया है ऑप्शन में आपको theory of multiple intelligence, theory of moral development, theory of social cultural development, theory of cognitive development. तो ऑब्वियसली यहाँ पे तो डायरेक्ट आंसर आपको पता चल रहा है। नेक्स्ट है आपका that is what do you mean by schema. Schema से क्वेश्चन है, ऑप्शन ए है चंकिंग मैकेनिज्म्स, दूसरा है लर्निंग टेक्निक्स, थर्ड है organised packets of information stored in long term memory और डी ऑप्शन है डिफेंस मैकेनिज्म। तो थर्ड ऑप्शन जो है एक तरह से पैकेट ऑफ इंफॉर्मेशन है आपके पास, जो प्रीवियस इंफॉर्मेशन है जो कि आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी में स्टोर हुई होती है, उसे हम स्कीमा कहते हैं, जो आगे चल के हमें हेल्प करते हैं दूसरी चीज़ों को समझने में। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पूछा गया है, the stage which in which child begins to think logically about objects and events. तो कौन सी स्टेज में बच्चा जो है अच्छे से इवेंट्स और लॉजिक लगाना ऑब्जेक्ट्स के लिए शुरू करता है, तो अच्छी तरह से वो लॉजिक लगाना सबसे लास्ट वाली, यानी कि जो आपकी फॉर्मल, ये फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज है, इसमें वो लॉजिक जो है वो अच्छे से लगा पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है concrete operational stage of cognitive development covers the range of from. तो एज पूछी हुई है तो एज आपको यही याद रखनी है, सेवन टू इलेवन ईयर्स जो है आपके पास दी हुई है। कभी-कभी क्या होता है पेपर में, ये एज अगर नहीं है तो बिल्कुल इसके आसपास वाली एज आपको देखनी है, लेकिन अगर ऑप्शन में टैट में अगर ऐसा होता है किसी भी एग्जाम में पर्टिकुलर कोई एनसीईआरटी में वो चीज़ है और मान लीजिए ऑप्शन में सेवन टू इलेवन नहीं दिया हुआ है, तो आप ऐसे क्वेश्चन में क्लेम कर सकते हैं, वहाँ पे आपको नंबर मिलने के चांसेस हो सकते हैं कि क्योंकि वैलिड जब एनसीईआरटी में है और अगर ऑप्शंस में आपको वो चीज़ नहीं दिख रही है तो इसका नंबर तो बनता ही है। ऐसी कुछ चीज़ें अगर आपके साथ होती हैं, अगर आप टैट पहली बार दे रहे हैं तो आपने ध्यान रखना कि जैसे ही इनकी एक आंसर की आती है, प्रोविजनल आंसर की, उसके बाद आप उन्होंने मेल दिया होता है नीचे कि अपने जो भी आपकी डाउट्स हैं विद प्रूफ, एनसीईआरटी का प्रूफ आपको उसमें लगाना होता है, मेल करना है, मेल उन्होंने दी होती है उस समय पे, तो आप अपना मेल, कोई भी क्वेश्चन है किसी भी कैटेगरी का है आपके सब्जेक्ट का, विद प्रूफ आपको, और प्रूफ के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि पहले एनसीईआरटी सोर्स से ही आप कुछ प्रूफ भेजें, ठीक है।
तो ये कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं, नेक्स्ट मैं आपको करवाने वाली हूँ। अब जो ये थीरीज है वही है, क्लासिकल कंडीशनिंग, ऑपरेंट कंडीशनिंग है, जीरोम ब्रूनर की कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी है, कोहलबर्ग की थ्योरी है, ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको मटेरियल पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. Have a nice time and take care.